नमस्कार दोस्तों मेरा नाम बीजे है आप लोग देख रहें बीजे एजूकेशन चेनल तो गाईज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं तो गाईज आप जो इस क्रीन पर देख रखे हैं हमने स्लाइड सो तयार कर रखी है तो गाईज अगर आप लोग जीके क तयार करना चाहते हैं अपने लेप्टोप से तो कैसे तयार करोगे तो गाईज आप लोग देख सकते हैं हाइलाइट भी हो रहा है जिसे काजी रंगा राष्ट दान किस राज्ज में इस्तिते हैं आपको एंटर प्रेस करना उसके बाद नेक्स्ट कोशन आ जाएगा लोगों को गाईज आप लोगों को हम बदा दे हैं आपको सबसे पहले तो आपको हिंदी टाइपिंग आनी चाहिए उसके बाद आपको पावर पॉइंट के बारे में नालीज होना चाहिए उसके बाद ही आप लोग यह कोश्चन इस तरह से त्यार कर पाऊ गए तो पकी स्क्रीन पर हम आ गए है उसके बाद आपको करना कि आपका जहां भी पावर कॉइंट है उसको ओपन कर लेना मेरे पास 2007 का power point है तो इसे मैं home button से open कर लेता हूँ open करने के बाद guys यहाँ पर blank page आएंगे आपको यहाँ पर insert में जाना है design में जाना है, design में जाने के बाद page setup पर जाना है page setup पर जाने के बाद guys यहाँ आपको YouTube का size चूज कर लेना है solar ratio 9 तो इसको guys हम okay करके select कर लेते हैं अब इसके बाद हम background यहाँ पर देख सकते हो इसको theme को यहाँ से ले रहे हैं तो देख सकते हो यहाँ से design में जाके theme ले ली हमने है अब यहाँ पर हम question त्यार कर रहे हैं तो guys वीडियो ध्यान से देखिएगा अब इसको हम delete कर देते हैं महापना cursor यहाँ पर ले जाके delete करने के बाद guys delete करेंगे उसके बाद हम guys ने टेप लेंगे इनको हम दोनों को delete कर देते हैं delete कर देने के बाद guys अब हम जाते हैं animation slide so insert में जाएंगे bird art में जाएंगे guys यहाँ से हम कोई अपना color ले ले लेते हैं प्लाल guys हम यहाँ पर blue color ले रहे हैं color लेने के बाद guys यहाँ पर अब हमें typing करना है जो भी question हमें त्यार करना अपना है तो guys हम यहाँ पर question अपना type कर लेते हैं आपको हिंदी typing आनी चाहिए और यहाँ आपको करना क्या है insight में जाना है home tape में जाना है उसके बाद यहाँ से आपको अपनी हिंदी सिलेक्ट कर लेनी है मैं तो फिलाल यहाँ पर पूरती देव 10 सिलेक्ट कर लूँगा आपको हिंदी font सिलेक्ट कर लेना है guys तो वीडियो पूरा ध्यान से देखिए गाईज अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को तो guys हमने कुर्ती देव लगा ली है तो यहाँ पर हम अपना एक कोशन टाइब कर लेते हैं तो कोशन टाइब करने के लिए आप लोगों को हमने बताया था इंसर्ट में जाना है बर्ड आर्ट में जाना है अपना कलर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर किलिक करके जो यह लिखा हुआ है इसको हटा देना है और अपना फोंड वहां से चेंज कर लेना है फोंड आपको यहां से चेंज कर लेना है आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है फ्लाल में टाइप कर ल कर दिया है वह में चार ओप्षन त्यार करना है तो इसके लिए हमें करना क्या है गाई इंसर्ट में जाना है और यहां से हमें सेप लेना है सेप लेना है यहां से गाईज हम चार सेप ले लेते हैं तो देख सकते हो गाईज यहां से हमने सेप ले लिए हैं हमें चार सेप लेन टाइम लगेगा आपको अबको लेंए के बाद आपवाद इनसेफ में जाके शेंप ले सकते हो यहें सेव के तैयर करूगे उसके बाद घाईज आपको जाना है टेक्स्ट बोक्स में और यहां पर आपको किलिक करना किलिक करने के बाद आपको होप टेम पे जाना है और यहां पर अपनी हिंदी सिलेक्ट कर लेना मैंने कुर्टी देव 11-11 को सिलेक्ट कर रखा हम कोशन यहां से एक त्यार कर लेते हैं कोशन एक त्यार कर लेते हैं यहां से और यहां पर लिख देते हैं एक देते हैं राष्ट पती तो हम यहां पर अपना तयार कर लेते हैं गाईज मंगल फॉंड अभी आपको आना चाहिए मंगल फॉंड में ऐ ак comments कुछ इसके अच्छर नहीं आते ह scrolling आपको mangal phone भी आना चाहिए तो हम फिलाल हमाई हो है तो हम ने type कर लिया ओझेव लिए अब इसको क्या कर ना है इसको control a से हमें क्योंपना है select!」 क für एक कर एक है और थोडा यसे कर देना है वहें belled कर देते ह्या fine इसे थोड़ा कर देते हैं बोल्ड करने के बाद इसका थोड़ा साइज उड़ा देते हैं इसको करना क्या गाइज जैसे ही कंट्रोल डी करना है काईज कि कि चूज उती लेगे ग्वायज जैसे ही कंट्रोल न हुद ही बदलीकेट हजाएगा ड़ो ऑफ तो है कि अ क्टोल दी हमें करना है तो डूबलीकेट हो जाएगा कि अ क्टोल डी करने लिए हैं तो आखि मरें चार बार डूबलीकेट कर लिया है अब इसको करना क्या है इसको हमें option को set करना है अब है अब इसको गाइज ट्रेक कर देना है option को है साइज के हिसाब से लगा देना है एक option यह हो गया गाइज अब इसको एक को यहां पर लगा देते हैं और दूसरे option को गाईज इसको यहां पर लगा देते हैं चार option गाईज हमारे त्यार हो गए हैं अब करना कि आप अप्शन तेयार हो गए तो अब इसमें समय राष्ट पती ही लिखा है तो अब हमें इसको चेंज करना है तो बेक स्पेस से हम यहां पर चेंज कर देते हैं सभी में यहां पर दो बना देते हैं क्योंकि यहां पर दो हम त्यार लिख देते हैं यहां पर गाईज हम लिख देते हैं तीन आप चाहूं तो ए बी सी भी लिख सकते हो और मैं यहां पर लिख देता हूं चार और यहां पर आपक्र में दूसरे नाम भी दे सकते होगाईज हम प्रज़ करके लिख देते हैं जली वल्ली तो जब हमने हैं चारू ओप्शन तैयार हो गया है तो गाई जब हमें करना क्या इस पर जो हमें इसलाइड हो दिखाई दे रहे हैं इस पर करके हमें ctrl D ctrl D ctrl D जितने भी कोशन 50 कोशन तयार करना तो 50 कोशनों में ctrl D ctrl D कर लेना है तो गाई हम साइड में देख सकते उधर duplicate हो गये हैं सब duplicate हो जाने के बाद जब हमने इस पर देना है animation जो हम किलिक करेंगे तो option सही दिखाए गाउיץ का option का option सही है और राष्ट्पति-व्ठियाला तो हम इस एनी मैंसर देना है तो गॉइस हमенер इनी मैंसर में जायेंगे इसे करेंगे हम select सेलेक्ट करने के बाद गाईज हमें जाना है करेमाई में करेश्ट माईडी में जाएंगे गाईज तू हमए एक option मिलेगा कि यहां पर देख सकते हो गाईज कैश्टमाईज और अबशन में अब गाते हैं तो टो टहल हम ज Capri semaines यहां पर हम चूज़ करेंगे कंप्लेमेंटरी कलर टू तो गाइज इसको हमने सिलेक्ट कर लिया है अब सिलेक्ट करने के बाद हम गाइज इसको कर देते हैं यहां से स्लो आप गाइज हम ओप्षन पर क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा इनिमेंशन हमारा लग गया है तो गाइज करना कि आपको इस पर क्लिक करना है जिस ओप्षन को आपको हाईलाइट दिखाना है तो इफेक्ट पर जाना है इफेक्ट पर जाना है गाइज जाना है आपको इंपेसिस पर और इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा कंट्रोर रेस्टिंग कलर इस पर क्लिक करना तो गाइज जैसे ही आपका ओप्शन यह तियार हो गया इस पर आप जैसे ही इंटर करोगे तो कुछ इस तरह से आपको कलर दिखाई देगा इसका हम स्लाइड सों में आपको दिखा रहे हैं तो गाई जैसे इंटर करोगे यह कोश्चन आपका हाईलाइड हो जाएगा माउट से जैसे ही किलिक करोगे कुछ इस तरह से गाईज आपको दिखाई देने लगेगा तो गाईज आपको करना क्या है यहाँ पर साइड में दिख रखा है लिख रखा है बेरी पास्ट तो आपको शलो यहाँ पर करना है तो सिले सिले इसका color change होगा उसके बाद guys अब आपका एक question तयार हो गया उसके बाद आपको नीचे आना है guys question एक आपका तयार हो गया आपने सबको duplicate कर लिया तक दूसरे question में आना यहां side पर देख पा रहे होगे इस पर click करना है क्लिक करने के बाद guys वही इसको यहां पर आप क्या करना है दुवारा यहां से आपको question change करना है यहां से करना क्या guys आपको यहां से question change करना है आपको दूसरा question बनाना है तो आपको यहां पर click करना है question लिख लेना है अबसे हम आपर लिख लेते हैं डूसरा कॉशन्स तयार कर लेते हैं कि यहाँ से छेंज कर लेते हैं बूर्व तो आपको करना क्या है कि तो आज हमने फॉन्ड चेंज कर लें युजकेए मैं कोशन टाइप करना है तो कोशन टाइप करना है जैसे गाईज गंगा नदी का उद्गम उद्गम कहां से होता है तो सफिको कोशन एकति एक हो गया है अब कोशन ट्यार हो जाने के बाद हमें करना क्या है इसको आफ अपने हिसाब से सही कर सकते हैं सेड कर सकते हैं मैं तो काफी टायम लगेगा तो गाईज इसमें हमें ओप्षण drift थेना है हमें मद्य प्रादेश मद्य प्रदेश और तीसरे में ओप्शन देना है हमें तीसरे में देना है हमें उत्तर प्रदेश प्रदेश चोथे में हमें देना है गाई जो अप्शन में के रल तो गाई चारो अप्शन हमारे त्यार हो गए फिर अब हमें इसमें एनिमेशन देना है तो गाई इसको आप सिलेक्ट सही कर सकते हो इसको गाई हम ऐसे ही चोण देते हैं कोशन को आप अपने हसाथ सेट कर सकते हो फिर हमें करना के गाईज उत्त्राखंड इसका सई आप दूसरे में भी animation लगा सकते हो इसको select करना है यहाँ पर Select करने के बाद animation में जाना है animation के बाद हमको customize option में जाना है customize में जाना है customize में जाने के बाद guys आपके सामने एक side में यह फुलेगा यहां पर इफेक्ट पर इफेक्ट पर आपको जाना है गाईज इंपेसिस में और इंपेसिस में जाना है गाईज कंट्रेस्टिंग कलर में इस पर जाने के बाद गाईज इसको कलर देना है तो गाईज यह आपका color तयार हो गया उसके बाद फिर आपको तीसरे question पर जाना है इसको change करके फिर question तयार कर लेना उसके बाद option में जो भी दे रखा उसको हटा देना उसके बाद जिसमें animation देना है उसमें आप दे सकते हो तो गाईज आपकी इस तरह से slide so तयार हो जाएगी तो आपको हमने दो question तयार करके दिखाए हैं अब आपको slide so में दिखादेते हैं वो किस तरह से आपको दिखाई देंगे और यहां से हम कर देते हैं फार वीनिंग और यहां पर देख सकते हो गाईज कुछ इस तरह से आपको कोश्चन दिखाई देंगे और आप जैसे ही इसको एंटर करोगे ओप्षन के उपर किलिक करोगे वो हाईलाइट हो जाएगा तो देख सकते हो कोश्चन तयार हो गया अगर वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों यहाँ सेर करें तो कॉछ इस तरह से यहाँ पोश्चन तयार कर सकते हो तो काई एकर वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ जुरूद सेर करें थेंक यूवाई नेक्स वीडियो मिलते हैं वाई वाई